आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार कि जिसको सब कुछ विरासत में मिला उसे कुछ पता ही नहीं होता आगे उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले अखिलेश ने जिन्ना कुदेश का आदर्श बताये था अब कहीं ऐसा नहों कि वह उसामा बिन लादेन को अपने पिता के बराबर खड़ा कर दे या उसामा बिन पूरे पांसाल इन्होंने वीडियो गेम खेलने में ट्वीटर में और फेस्बूक में बिता दिये हैं कुछ भी कह देना फिर गुलाटी मार लेना फूक के चाटने वाला कहावत इन पर एकदम चरितार्थ बैठती है जैसे जब पूरी दुनिया करोना से करा रही थी हमारे देश की वग्यानिकों ने वैक्सीन इजाद की हमारे देश की डॉक्टरों ने वैक्सीन इजाद की उसका भी मजाक उड़ाने का काम किया यह भाजपा की वैक्सीन हम नहीं लगाएंगे मैं मुलायम सिंग जी को धन्यवात देना चाहता हूं पूर मुक्मंतिर हैं उन्हों उन्होंने अपने बेटे द्वारा फैलाय हुए भ्रहम पर भ्रहम को समाप्त करने का काम किया और वैक्सिन लगाया तो थूंक के चाटने वाली कहावत सही हुए वह भी कहने लगए वैक्सिन लगवाना चाहिए वही मैनपुरी में कैबिनिट मंद्री रंद गोपाल नंदी के विवादत बयान पर सपाविधायक राचकुमार यादव ने पलतवार करते हुए विवादत टिप पढ़ने की उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव एक संसकारी पिता के संसकारी पुत्र है जबकि कल जो नेता मंद्री ने भौका है ऐसा लगता है कि उसका डीने कराना पड़ेगा कि वो किस प्रजवाती के हैं जबकि आगे सपाविधायक ने भाशा की मर्यादव को तोड़ते हुए भी कई विवादत बयान दिये जहापर उन्होंने कहा कि बीजेपी ने लादेन रूपी दामाद बना रखे हैं चलिए आपको भी सुनाते हैं कि सपाविधायक ने क्या कुछ कहा कड़ी दिन्दा करता हूँ और मैं बताना चाहता हूँ कि माननी अखले स्यादाव एक संसकारवान बाप के संसकारवान पुत्र हैं कल जो मंत्री ने भौका है अब हमें यह लगता है उसका डी ने कराना पड़ागा वो किस प्रयाती का है वैसे हिंदु दर्मे नंदी कहते हैं साड़ को नंद बावावी संद रखते थे और भोले वावी स्वाड रखते थे अब यह हमें करना है कि नंदी किस प्रयाती का है मोखा भी है और नंदी भी है उन्होंने याद कंपेर कर सकती है जो बीजेपी ने लादे रूपी दमाद बना रखें उनके बारें क्या बोलेंगे बड़े बड़े नेताओं के दमाद जो लादेन है उनके बारें टप्पी करें नंदी उन्हें हिसित माले पड़ जाए अगली खबर मतुरा से है जहां पर ब्रज में यमुना नदी का बहुत महत्व है और दूर दूर से आने वाले श्रधालू यमुना में डुपकी लगाने के बाद ही ब्रज की परिक्रमा लगाते हैं और बंदिरों में भगवान के दर्शन करते हैं लेकिन अब यमुना नदी इतनी दूशित हो चुकी है कि लोग अब इसमें डुपकी लगाने से भी कतरा रही हैं जबकि यमुना नदी का सुन्दरी करन के नाम पर यमुना के आसपास यमुना मिशन संस्थाने पौधार ओपन करके जमीन पर भी अब कबजा कर लिया है ले इसने एक यवक को हिरासत में लेकर उसकी बरबरता से पिटाई की जिसको लेकर सवर्ण आर्मी ने स्पी कारियाले पर धना प्रदर्शन करके लाल गंज थाना पौलिस के खिलाफ कारेवाई की मांगी। तो वहां के थाना प्रभारी हैं उन्होंनों योगे स्थिवारी को मतलब समझे की गैर कानूनी तरीके से पकड़ करके 48 घंटे अपने अंडर में रखे और उनको बरबर तरीके से उनको प्रताडित किया गया उनके गुपतांग में डंडा डालकर उनको मारा गया तो ये ज अगली खबर राइबरेली से है जोहां पर प्राथमिक स्वास्तकेंद्र सलोर में डॉक्तरों की बहुत बड़ी कमी सामने आई है जोहां सियची डॉक्टर मुहंबद अक्तर ने नस्बंदी ऑपरेशन किया था जिसके एक साल होने पर महिला के प्रेगनेंसी टेस्ट से पत पती हो गई है जबकि गाउं की आश्या बहु से जानकारी मांगने पर उसने जानकारी देने से भी साफ इंकार कर दिया आश्या मावी तुम्यल छानकारी मंजल करहती है टूमर की दुनाट Ев par Mas western का करवाया था इन नस्बंदी मीं करवाई थि आप कहां पर ब्लाग करो स्लोन सेलावन असर्कारी स्पिताल में कप कर वाई थी मधिसkas adviserblog लिए यह आप का ब advance इना समझ हूआ। अगली खबर सिदात दकर से है जहां पर नौगर तैसी लोटिन के एक कोटेदार ने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकारी राशन के गोदाम से राशन तौल नहीं किया जाता है और पैसे लेने का भी आरोप लगाया गया वही ग्राभीरों ने बताया कि एक यूनिट पर आधा किलो कब राशन दिया जाता है इस मामले पर जिला अपूर्ती अधिकारी से बाचीत की गई तो उन्होंने बताया कि अब ऐसी कोई शिकायत संग्यान में नहीं आई है अगर किसी डीलर से अवैद रूप से पैसा वसूल जा रहा है तो जाचकरा खट संबंदित लोगों के खिलाफ कारेवाई की जाएकि वोजह यह है कि हमको खाद्यान तौल के नहीं दिया जाता है और हर वोरे में तीन किलो चारी किलो साथ मार जाता है अगर हम पूरा देते हैं पांच किलो तौल करके तो लगवक तीस से चार दारक बंचित रह जाएंगे खाद्यान नहीं पाएंगे जी वही हम आदा किलो कम करके मैरेज कर देते हैं ताकि सब लोगों को मिल जाए तो आगे से जहां से रासन उठांग करते हैं आप वहां नहीं बताते हैं इसा है वहां बताया जाता है लेकर हम सब जन्पत की जिला लिखन माहोओं जिला पूट vicari माहोडे को लिखिट क्यावन भी जिछेख है कि लेकिन त्वल के निर्गत नहीं हो रहा है बोरी होती है इसकि क्यावन डावन के नाम पर दिया जाता है चावल की मूरी और पते गा सब्रति में से धीया जाट इसे ऑनारों और जब हम उसको घर्टे ले आकर के तॉलते हैं तो उसमें 46-47 रहता है जिसके वज़े से पबलीग में हमारे प्रती एक होस्त अगर प्रता ही कोड़दार खाध्यान को कम दे रहा है मेरे संग्यान में तो यशी कोई वाथ किसी कोड़ार में सिकायत नहीं की यदी सिकायत करता है तो इसकी जाच कराएंगे और जाच करके जो भी दियमनुसर करवाई संभवगी वह вид राकोटे दार पर सरकारी गोदाम में इस वक्त गंभीर आरोप लगाए कए हैं अगली खबर सिदात नगर से है जहां पर किसानों में खुशी देखने को बिली है और उनकी खुशी की वज़े थी घना कोहरा और शीतलहर क्योंकि किसानों का माना है कि जितना जादा कोहरा और शीतलहर होगी गेहों की फसल भी उतनी ही अच्छी पैदावार होगी जबकि इस रवे के सीजन में किसानों को उरवरक के लिए काफी भटकना पड़ा और किसी तरह से किसानों उरवरक लेने में कुछ हद तक सफल भी हुए जबकि सरकार ने नहरों की सफाई तो करा ही दी है लेकिन नहरों में पानी नहीं आ रहा है जिसे किसान अपने खेतों में पंप सेट से सचाई करते दिखाई दे रहे हैं वही किसानों का कहना है कि अगर शीत लहर 15 दिन तक और रहेगी तो किसानों की फसले अच्छी होंगी अगर शीत लहर को बड़ाने स्रीट लाहर के लिए माले दस दिन चार दिन ठंडी रहेगा दस दिन तो आद में कपड़ा और घर में बैठा रहे जाएगा लेकिन फसले के लिए बहुत फादय मन्द है शीत लाहर और अगर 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 फसलन है वह बहुत बढ़िया फा अगर अगर यहां पानी से जैसे चुईबल या फ्राइबेड वह है उससे ज्यादा फाइदा हो तो उसमें गर्मी होता है और नहर बाले में ठंड़क होता है वादब एस सीत लाहर काफी फाइदे बंद है गयों के लिए तो बहुत फाइदा है तेलहं दलहं के लिए नुक जनवरी सीत गिरतों के होंग लिए फाइदा है वही मैंपुली कर लेक्ट्रीट पर सहारा इंडिया के करमचारी और कॉंग्रेस पार्टी ने जलाधिकारी के माध्यम से सरकार को ग्यापन सौपा और लोगों को रुपए वापस दिलाइव जाने की गोहर लगाई गई आप के कारण काई लोग बिरुसकारी की कगार पर आचुके हैं ना कहीं डम कर लिया गया और भुकतान नहीं बीच बशकारी अब इनके आगे तो आगे मौत पीछे खाई है क्योंकि वह लोग जिनका जमा करवाया है वो इनसे भुकतान मांगते हैं यह कहते हम तो आपको जानते हैं आपने हमारे पैसा जमा कराया अब एक-एक करतान है ए अब किसी सुनी नहीं जो चौकी बदर और लेकिन की सुरॉबाई नहीं परजिन नहीं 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 कर रहा है के वल धर्म की राजनीत करता है और बोट लेता है जो समस्या और एक थोड़ीगा और इन्हों की इतनी बड़ी समच्या आ गई है खुद को इसी कई लोग कर चुके हैं तो हम इन लोगों के साथ हैं और साथ उन्हीं के पैसा जमा किया जमा करता है उनके भी साथ है जो सारा की संपत्ति है सरकार को तुरेंट अपने करना चाहिए हमारा मांग आठ साल पुरानी है सारा से भी विवाद को लगबक आठ साल हो गया है कंपनी का करीब 24,000 क्रोल के तहत हमारी गरीब जनता और हमारे कारकरता बहुत परिसान है लोग वाग उसमें जमा करता और कारकरता खुदकुशी भी कर रहे हैं घर से निकलना ह मुश्किल हो गया है हम लोग कारोबार भी शिन गया है और गरीब जनता का पैसा जिसमी से उनों ने जमा किया था किसी कार कार काम करने के लिए उनको टाइम से नहीं मिल पा रहा है वो अपना कार भी नहीं कर पा रहा है और वो साहरा के कारता हो बहुत ज़्यादा परतारि हमारी अगली खबर मतुरा से है जहाँ पर वाट नमबर 13 यमुना पार के तेवारी पुरम के लोग नर्किय जीवन जीने को मजबूर है जनके घरों में सीवर लाइन का पानी घुश जाता है और लोगों को आने जाने में भी काफी कड़ी मशकत करनी पड़ती है जबकि बीते दो महीनों पहले उर्जामंत्री शीकांच शर्मा ने तेवारी पुरम का दोरा भी किया था और यहां सीवर लाइन के समस्या को लेकर 20 दिन में उसे ठीक कराने का वादा भी किया गया था लेकिन आज तक समस्या ज्यों की त्यों बनी हुई है और अब सीवर की सम आज तक कोई समस्या का समादा नहीं हुआ है इसकी सिकाथ आपने नगर निगम में की नगर निगम में दस्यों बार कि कि यहां पर देहात कोतवाली के गाउं में दबंगों के होसले इस अहद तक बुलंद हो चुके हैं कि घर के बाहर से मोचर साइकल पर गाउं के दो येवक नावाली की योवती को लेकर फरार हो गया है और उसको अतर्रा स्टेशन पर जाकर छोड़ दिया और योवती को धंकी देकर किसी से कुछ भी ना कहने की बात कही जिसके बाद पीड़ता के परिजरों ने पुलिस सिथाने में मावले की शिकायत दर्च कर आई लेकिन जब पुलिस ने इस मावले पर कोई कारेवाई नहीं की तो पीड़त योवती के परिजरों ने पुलिस सदिक्ष्यों कारेले पहच कर नियाई की गोहार लगाई पर तुम लोग को ने पुलिस सब्सकाइब के लिए मुझा ने परिजरों कर दो मैं को लोग जन से मार देंगे आपके परवार वालों को मार देंगे बताया पूरी बात महाँ पर कुछ नहीं हुआ किसे दिन हो गए घटना को परसो की घटना है अभी तक कोई आरोपी गरफतार नहीं हुआ यह गिर्व यह थानक उतवाली चेतर के एक गाउं की लड़की के लिए आरोप है कि गाउं के दो लड़के उसको बाला पुदा कर वातरा रेलो इस्टेशन ले गए थे जहां पर किसी वेक्तिदारा फोन करके इनके माता पिता को बुलवाया गया और यह लोग लड़की को ल कर आवशक कारवाई की जाएगा वही बस्ती के वाल्टर गन्ज थाना के गौरा गाउं में बीते दो जन्वरी को किशोरी का शवगेहूं के खेत में मिला था जबकि किशोरी के शरीर पर धारदार हतियार से वार करके निशान बने हुए थे जिसका खुलासा पुलिस ने कर आपा होते हुए युवती पर ताबर तोड बार करके उसे मौत के खाट उतार दिया गया और शब पुछे पाकर खुद मौके से वो फरार हो गया था करकार से इस पूरे अभ्यूग में जो क्राइम नंबर तीन बटे दो हजार बाइस जो मूलूप से 302 आईपीसे में पंजिक रिप था उसमें धरा 306 चट 302 201 आईपीसी में इन दोनों अभ्यूगतों की ग्रफतारी कर ली गई है और इसमें अभ्यूगत की निसादेही प पर की ब्लड के धब्बे लगे हुए हैं उसको बरामत दिया गया जो आपके सामने प्रस्ति दिया गया है और इस अच्छे कार के लिए और सफलता पुर्वक इस घटना का नावरण करने के लिए पूरी टीम को पुलिस अभेचेक महोदे द्वारा दस जार उपे का नगत पुरस्कारवी दिया गया है और अच्छा कार हुआ है और बिल्कुल सफलता पुर्वक इस केस का अनावरण किया गया है वही बल्या के अव उभाव उथाना के अवला गाउ में एक के शौच करने गई युवती के सब को बरामत किया गया है आपको बता दे कि ये पूरा मामला बल्या से बता रहे हैं आपको जहां पर उभाव उथाना के आवया गाउ में शौच के लिए गई युवती का शव ब देखे गए हैं जैसे ही घटना की जौनकारी युवती के परिजनों को मिली सभी का रोरो का बुरा हाल हो गया और इस घटना की जौनकारी मिलते ही मौके पर बोजी पुलिस ने शब को कब जे मिले कर फिलाल पोस्वाटम के लिए भेज दिया है जबकि इस मामले में एस बी ने कहा है कि आगे की कारेवाई पोस्वाटम रिपोर्ट आदे के बात की जाएगी जिससे क्रम में बॉड़ी को पी-म के लिए भेजा गया है पी-म में जो भी जानकारी आएगी उससे आप तो अगज़ करवाई से अगरे मिले कारवाई से अगज़ कर दिया है आपको बता दे कि इनके कब्से से 6,22,000 के जाली नोट और एक प्रिंटर, तीन मुबाईल और चार होट स्पॉट डिवाईस बरामत किये गए है वही मैनपूरी के भोगां थाना शेतर में चेकिंग के दौरान पुलिस और बदमाशों के बीच मुटभेड हो गई का घंटा चुराया था और वो इस घंटे को बेचने जा रहे थे जिनकी गिरफदारी पुलिस ने मुगबिर की सूशना के आधार पर की पारा बोगां अंतरगर्ट एक अलिपूर खेड़ा अमारी पुलिस चोकी है पिछले दिनों एक मंद्र से घंटा चोड़ी हुआ था उसमें फाया दर्ज की गई थी काफी वजनी घंटे थे पिचास किलों से उपर के सब्सक्राइब इसमें पुलिस लगी हुई थी तो बाद में वहीं के तीन अभ्यूप यह सोहेल सुनी लो तभी यह तीनों अलिपूर खेड़ा के हैं और यह तीनों को पकड़ा गया तो उनसे जो चोड़ी का है वह साथ में एक चोड़ी का भाइक जो प्रोजाबाद से उसका मुकदमा द इनको जेन भेजा जा रहा है इनकी लंबी क्रिमनलिस्टी है कई बारी जेल गया है चोड़ी प्रोजाबाद से हैं जहां पर पुलिस अदीक्षक के इन्रदेशन पर चलाए जा रहे है अभियान में एक बड़ी सफलता है सोजी की टीम और सलोन पॉलिस को बरामत हुई है ज इरोग ने कई जगहों पर लूट की वारदात को अंजाम दिया था यह एक बहुत बड़ा गैंग जो है वो सोजी और सलोन पुलिस के बारा प्रणा गया इसके पुल 11 अधर से हैं और यह विभेंज तरह के क्राइम जैसे की बूट चोरी और इवन की डगहती भी कर लेते थे और यह सभी के सभी इसमें प्रताब गड़ डाल गारी 11 चेत्र के रहने वाले हैं और इनके द्वारा पिछले विगत कई महिनों में सलोन च्छेत्र में लूट चोरी और तरह कि अधिकी ना बनाते समय तमाम तरह की वारदातें इनके दोरा की नहीं है इनकी दो बातें जो पूस्ता के मुख रूप से निकल के आई यह बेसे की ड़केती की युजना बना रहे थे साथ ही इनको किसी एक मंदर में छुपे हुए घुप्ट धन की जानकारी थी जि उन्होंने ये भी पूस्ता चेंगता है कि अगर उसको को ही रोता तो हम उसको मार भी सकते हैं और इसी के साथ उत्तरप्रदेश की खबरों में फिलाल इतना ही देश-दुनिया की बाकि की तमाम खबरों के लिए अबने रिगी प्राइम टीवी के साथ नवशकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार